भाईया चंद दीजिए चंदा किस चीज का भाईय नौरात्र दुर्गपूजा का और किस चीज का अच्छा अच्छा देते नहीं देंगे जौँ हाँ नहीं मिलेगा जो भाईय इस बार से क्यों बोल रहा हमीं लोग तो अपने संस्कृति को जिन्दा रखे हुए हैं ऐसे मैं आप सपोर्ट नहीं कीजेगा तो इतना बड़ा बड़ा तैवार हम लोग कहां से कर पाएंगे आप लोग हमें सपोर्ट करते हैं क्या भाईय मतल मतलब यही कि आपलोग आजकल अपना सारा संपंग तो अनलाइन करते हो तो फिर किस मों से हम से सपोर्ट माझने आते हो हम से चन्दा ले GREG में जाते हूँ, लोकल में तो आपका कोई हक नहीं बनता है जाहिए आप लोग अपना चन्दा भी उसी ऑंलाइन शौप हैं और लेकिन आप लोग कyया है Inתming Day के वह आजकल ए लेधित अ क्या लेकिन को लगें हमारा समान तो घर आशानी से पहुंचा था है हम भाहर क्यों जाएं लेकिन ऐसा करने से वो भूल रहे हैं कि वो लोग लोगों से और रिस्तों से कटते जा रहे हैं पहले लोग बाहर खुदी सामान लेने के लिए निकलते थे तो कई जान पहचान वालों से मुलकात हो जाती थी आपसी रिस्ते मजबूत होते थे दुकानदार से सुख दुक की बाते हो जाती थी घर परिवार रिस्तों की बाते होती थी लेकिन आजकल तो भईया आप लोग को बैठे बिठाए समान चाहिए वो भी कम दाम में और ऐसा भी क्या यार हम लोग किसी को लूट थोड़ी लेते हैं हम लोग भी तो सिर्फ अपने हक का कमाते हैं अपने हक का मांगते हैं और उसी दो पैसे से आपको भी पता है कि हमारा घर परिवार चलता है हम लोग तो फिरी में नहीं दे सकते हैं न इतना तो किसी को समझना चाहिए कि दो पैसे कमाने का हमें भी हक है किसी लोकल दुकान वाले को जानते हो कि वो न अपने ग्राहक के लिए जितना बन पाए उतना करता है किसी भी ग्राहक को नाराज नहीं होने देता है रिस्ता खराब नहीं करता है उसे ग्राहक की इतनी फिक्र होती है, वो ग्राहक को ही भगवान मानता है लेकिन आप लोगों को हमसे क्या मतलब? आप लोगोंने तो कभी ये नहीं सोचा होगा कि इसी दुकान से हमारा भी घर-परिवार पलता है दो पैसे कमाने का हमें भी हक है आप लोग ऑनलाइन शॉपिंग करने लगे मैं किसी को एक रुपिया भी नहीं देने वाला चलो जाओ यहां से रुको रवी इनको 1100 रुपिया दीजे ये 1100 रुपिया सिर्फ अपनी संस्कृति को बचाने के लिए और इतना ध्यान आप लोग भी रखिये कि किसी भी केवार की रौनक हम लोकल दुकानदारों के विज़े से होती है ना कि ओनलाइन शॉपिंग के वालों के जिसे